Hello everyone, welcome to this video और मेरा नाम है Aman Trivedi. तो बहुत लंबे समय के बाद में आज इस चैनल पे वीडियो आ रही है। तो आप सभी लोगों को पता है कि CGL 2021 का फॉर्म आपका पब्लिश हो चुका है और उसका फॉर्म भी भरे जा चुके हैं, सारा प्रोसेस आपका उसका आगे बढ़ गया है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे थ्री मंथ स्ट्रैटेजी के बारे में कि क्या स्ट्रैटेजी हमारी होनी चाहिए अपने एग्जाम को लेकर और कैसे हमें आगे प्रोसीड करना है, कैसे हमें पढ़ाई करनी है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम आज के इस वीडियो में बात करेंगे। तो पहली बात कि अगर आपको आपने एग्जाम डेट्स की नहीं देखी है तो देख लीजिए, आपके फॉर्म भरे जा चुके हैं। फॉर्म भरने के साथ साथ जो फॉर्म करेक्शन की उन्होंने डेट दी थी वो भी ओवर हो चुकी है। तो सारी चीज़ें हो चुकी हैं आपकी, यहाँ तक का सारा काम कहानी खत्म हो चुकी है। अब जो कहानी है वो है आपकी टीयर वन के एग्जाम की और वो स्केड्यूल है आपका अप्रैल 2022 में। और अगर आप बात करें कि क्या आपका एग्जाम पोस्टपोन हो सकता है, बिल्कुल भी चांसेस नहीं है, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं CGL 2020 का टीयर टू कंडक्ट किया जाना था और कोविड की अभी जनवरी में हाल में थर्ड वेव बहुत अच्छे से चल रही थी, उसके बावजूद 28-29 तारीख को बहुत ही अच्छे से एग्जाम कंडक्ट कराया गया। कुछ एक सेंटर पे मिसमैनेजमेंट हुआ है, जैसे आईआईएमटी का एक दिल्ली का सेंटर है वहां पे हुआ है, बाकी जगह पे सक्सेसफुली एग्जाम कंडक्ट करा लिया गया है और जहां पे हुआ है वहां के लिए री एग्जाम भी अनाउंस कर दिया गया है। इसलिए बहुत ही अच्छे से तैयारी में लग जाइए और ये मान लीजिए कि एग्जाम आपका अप्रैल में होगा। अब अप्रैल के कब किस डेट पे होगा वो एसएससी आपको अनाउंस कर देगी और इन्फॉर्म कर देगी कि कब आपका एग्जाम कंडक्ट किया जाना है। मोस्ट प्रोबेबली मार्च तक में वो अनाउंस कर देंगे कि कब एग्जाम आपका किया जाएगा, अप्रैल के शुरुआत में होगा या अप्रैल के एंड में होगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्ट्रैटेजी की, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, कैसे हमें अगले दो महीने तक के लिए पढ़ाई करना है और क्या हमारा तरीका होना चाहिए। So winter is not coming but exam is coming and winter is not going, winters are not going. So खैर बात करें कि एग्जाम के लिए, तो अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल भी अब अंडरग्राउंड होने का समय आ चुका है, दो महीने बचे हुए हैं। अगर आप पहली बार एग्जाम दे रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही क्रूशियल टाइम है और इस क्रूशियल टाइम को आपको जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से यूटिलाइज करना है और फुल मोटिवेशन के साथ में लगना है। बिल्कुल भी हमें ये सब नहीं सोचना है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। वो गीता का श्लोक है ना, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। तो कुल मिला के आप अपने काम पे फोकस करो, रिजल्ट क्या होगा उसके बारे में अभी हमें नहीं सोचना है। हमें बस अभी अपने काम को पूरी शिद्दत और पूरी मेहनत के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ में करना है। इसलिए पूरा अच्छे से अंडरग्राउंड हो जाइए। और अंडरग्राउंड होने के लिए देखिए जो दिक्कत करता है वो करता है हमारा मोबाइल फोन। तो मोबाइल फोन के एडिक्शन को अगर आपको बचना है तो आप दो तीन चीजें कर सकते हो। देखो, एक तो ये है कि आप सोशल मीडिया यूज मत करो, दूसरा ये तरीका है कि आप यूज करो लेकिन बहुत ही सिस्टमेटिक ढंग से यूज करो। तो उसका एक तरीका ये है कि जैसे वन प्लस का फोन आता है, वन प्लस के फोन में एक जेन मोड होता है, तो अगर आपके पास जेन मोड है फोन में तो आप वो इंस्टॉल, उससे आप फ़ोन को जेन मोड पे डाल दो और उसके बाद पढ़ाई करो। और अगर वो नहीं है तो एक और ऐप आता है, फॉरेस्ट करके एक ऐप आता है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से, बहुत ही फ्री में अवेलेबल है और इसमें कुछ नहीं होता है। अगर आप एक घंटे का टाइमर लगाते हो तो उतनी देर में एक पेड़ होता है जो उगता है, वर्चुअल पेड़ होता है जो उगता है, थोड़ा सा एक सेटिस्फैक्शन लगता है। ये सारी चीजें अपनी तरह जगह है, बट कुल मिला के आपको इंटरनली मोटिवेटेड रहना पड़ेगा अगर आपको ये एग्जाम क्लियर करना है तो, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको कुल मिला के करनी है और मोबाइल फोन के एडिक्शन से बचने के लिए कोशिश करना है, क्योंकि वो हमारा एक अच्छा खासा समय बर्बाद करता है। बात करें हमारे पास समय कितना है, तो हमारे पास फरवरी है, मार्च है, अप्रैल का कितना समय है हमारे पास ये हमें नहीं मालूम है, लेकिन हमारे हमारे पास फरवरी और मार्च का पूरा समय लगभग लगभग है और मोस्ट प्रोबेबली फरवरी, मार्च, अप्रैल में भी कुछ समय हमें मिलेगा तैयारी करने के लिए। इस इन तीन महीने में हमें तैयारी करनी कैसे है इसके बारे में पूरी बात मैं आपको वीडियो के एंड तक एवरीथिंग सब कुछ मैं आपको बता दूंगा, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा अगर आप यहां तक देख रहे हैं तो। बात करें वैकेंसीज की कि कितनी वैकेंसीज आती हैं और कितनी वैकेंसीज आती रही हैं हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो मैंने ये टेबल आपकी 2014 से बनाई है। आप इसको ध्यान से देखिएगा कि कितनी वैकेंसीज आती हैं और आपको जो एक थोड़ा सा मिथ आजकल बन गया कि वैकेंसीज नहीं आ रही, वैकेंसीज नहीं आ रही, उस पर भी थोड़ा सा हम ध्यान देंगे। अगर आप बात करेंगे 2014 की, 2014 की, तो उस साल वैकेंसीज आई थी 15,000 के आसपास, साढ़े पंद्रह हजार वैकेंसीज आई थी और ये अभी तक का हाईएस्ट नंबर है 2014 में ये आई थी। इसके अलग-अलग अपने पॉलिटिकल कारण हो सकते हैं, क्योंकि वो आपका कांग्रेस का आखिरी ईयर था तो मोस्ट प्रोबेबली इसलिए उन्होंने अच्छी खासी वैकेंसीज निकाली। लेकिन अगर आप 2015 की बात करेंगे तो आठ हजार, साढ़े आठ हजार के आसपास वैकेंसीज आई थी। 2016 जिस साल मैंने एग्जाम क्लियर किया था उस साल दस हजार छह सौ इकसठ वैकेंसीज थी। इसमें सीजीडीए का काफी रोल था, 3000 वैकेंसी सीजीडीए की थी। 2017 में आपकी 9000 वैकेंसीज थी। 2018 में आपकी 11000 वैकेंसीज थी। 2019 में आपकी 8421 वैकेंसीज अभी तक इन्फॉर्म की गई हैं। 2020 में अभी तक आपकी 7035 वैकेंसी इन्फॉर्म की गई हैं। 2021 की वैकेंसीज अभी हमें नहीं मालूम है। कहने का मतलब मेरा यह है, अगर आप इस टेबल को देखते हैं 2014 को भूल जाइए क्योंकि जो बीत गया वो बात गई, वर्तमान में हमें रहना है। जो वर्तमान सरकार है उसकी अगर हम बात करें तो वैकेंसीज हमारी 8000, 10000, 9000, 11000, 8000 इस रेंज में आपकी आती हैं। 2019 का भी रिजल्ट नहीं आया है इसलिए फाइनल वैकेंसीज अभी हमें नहीं पता है। और 2020 का अभी प्रोसेस चल रहा है, टीयर 3 अभी कंडक्ट होना है 5 तारीख को, उसकी भी अभी फाइनल वैकेंसीज नहीं आई हैं। मोस्ट प्रोबेबली ये वैकेंसीज 8-9 हज़ार इतनी ही रहेंगी, मेरे, मुझे नहीं लगता 2019 में बढ़ेंगी, बट इसकी वैकेंसीज में हो सकता है 1 या 2 हज़ार वैकेंसीज बढ़ जाए, प्रोबेबिलिटी है।
कहने का मतलब यह हुआ कि जो वैकेंसीज हैं वो आपकी सात से आठ हजार के आसपास आती हैं, ज्यादा आ जाती हैं वेल एंड गुड, कम आती हैं इतनी, तो कुल मिला के इतनी वैकेंसीज आती हैं। और अगर आप यूआर कैंडिडेट हैं तो आपके लिए ये मान के चलिए कि तीन से चार हजार वैकेंसीज रहती हैं, आपको एक नौकरी चाहिए, ठीक है। बहुत मुश्किल काम नहीं है। अगर आप यूपीएससी की बात करेंगे तो वहां पे आठ नौ सौ ओवरऑल वैकेंसीज आ रही हैं, यहाँ पे तीन चार हजार सिर्फ एक कैटेगरी की यूआर की बात कर दी मैंने, आठ हजार टोटल वैकेंसीज हैं। तो एग्जाम यहाँ पे आपका टेन टाइम्स ईजियर हो जाता है यूपीएससी से, तो उससे कोई कंपैरिजन नहीं है अपना। इसलिए मेरा कहने का मतलब ये है कि किया जा सकता है, कोई बहुत मुश्किल बात नहीं है, बशर्ते आप अच्छे से तैयारी करें और अच्छे से पढ़ाई करें। अब अगली बात की तरफ आते हैं, जरा एक बार कट ऑफ देख लेते हैं और फिर उसके बाद हम लोग प्रिपरेशन स्ट्रेटजी पे आएंगे। कट ऑफ की अगर हम बात करें, 2015 में ऑफलाइन पेपर होता था, तब कट ऑफ आई थी एक सौ दो, ए one zero two marks, एक सौ दो नंबर कट ऑफ गई थी। बहुत ही लीनियंट कट ऑफ थी क्योंकि तब ऑफलाइन पेपर होता था, एक घंटे का पेपर होता था, दो घंटे का पेपर होता था, उसमें काफी समय हमारा गोले भरने में चला जाता था, इसलिए कट ऑफ हाई जाती थी और पेपर का लेवल अलग था, वो एक अलग बहस है। 2016 में 136 कट ऑफ गई थी, 17 में 129 कट ऑफ गई थी, 2018 में 137 कट ऑफ गई थी, 2019 में 147 कट ऑफ गई थी, 2020 में 132 कट ऑफ गई है। तो अब आप एक चीज देखोगे कि यहाँ पे 136, 137, 147, 132 और 129, यहाँ पर कट ऑफ कम इसलिए चली गई थी क्योंकि इन्होंने ज्यादा कैंडिडेट्स को कॉल किया था टीयर 2 के लिए, और यहाँ पे कट ऑफ हाई इसलिए चली गई थी क्योंकि कट ऑफ जो टीयर 2 के लिए कैंडिडेट्स कॉल किए थे वो काफी कम किए थे। तो जितने जिस हिसाब से टीयर 2 में कैंडिडेट्स कॉल होंगे उस हिसाब से ये कट ऑफ वेरी कर जाती है। बट अगर आप देखोगे कि मोस्टली अगर आप एवरेज आउट करोगे तो ये कट ऑफ जो है 132 140 की रेंज में रहती है, 147 ये हाईएस्ट थी, मुझे नहीं लगता अब ये दोबारा जाएगी, ठीक है, क्योंकि अब पेपर का एनालिसिस वगैरह भी बंद हो गया है। तो ऑन एन एवरेज मैंने आपको ये 2021 की एक एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेड कट ऑफ दे दी है 135 मार्क्स, आप इतने की तैयारी करके चलिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि कितनी कट ऑफ आपकी <clears throat> कट ऑफ इतनी हाई है, तो अब आपको करना क्या है, कैसे करना है, इन सारी चीजों के बारे में हम फिर से बात करेंगे। तो देखिए, अगर आप बात करते हैं कि टारगेट कितना होना चाहिए, अगर यहाँ पे कोई कट ऑफ गलत हो गई है तो प्लीज उसको इग्नोर कर दीजिएगा, मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा है स्ट्रेटजी हमारी, ठीक है। चलिए, कहने का मतलब ये है कि आप इतने की तैयारी करके चलेंगे, कितने की तैयारी करना है आपको उसके बारे में भी हम बात करते हैं। कट ऑफ हाई है, डरने की कोई बात नहीं है, सिलेक्शन आपको एक पोस्ट पे चाहिए, 8000 वैकेंसी होती है, बहुत है हमारे लिए, किया जा सकता है। बात करें कितना हमें मार्क्स लाना है, तो अगर आप टारगेट स्कोर की बात करोगे तो क्वांट में आपको देखिए 45 प्लस टारगेट करना चाहिए। ये मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं इतना मार्क्स आ सकता है या बहुत आसान है, मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा ये है कि हमें कोशिश कितने मार्क्स की करनी है। देखो, अगर हम दिल्ली जाने की कोशिश करेंगे तो हो सकता है मैं, मैं, मैं दिल्ली के आसपास गाजियाबाद तक पहुंच जाऊं, लेकिन अगर मैं कोशिश ही मैं गाजियाबाद की करूंगा तो दिल्ली कभी नहीं पहुंचूंगा।
इसलिए मेरी, मेरे आपसे सिंपल सा ये आपको एक, एक एडवाइस है कि आप क्वांट में टारगेट करेंगे 45 प्लस मार्क्स की। किया जा सकता है, बहुत से बच्चे कर रहे हैं, पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। इंग्लिश पेपर इजी आ रहा है, 45 प्लस बहुत आसानी से बच्चे स्कोर कर रहे हैं, किया जा सकता है। कुछ नहीं करना है, सिर्फ पीवाईक्यूज लगाने हैं और आपका इंग्लिश का पेपर में 45 प्लस के मार्क्स आ सकते हैं आपके। इवन पैरा जंबल्स तक रिपीट हो रहे हैं। अगर आप बात करें रीजनिंग की तो थोड़ा सा लेवल अप किया गया है, इसमें भी हम कोशिश करेंगे 45 प्लस मार्क्स की, ठीक है। जीएस सबसे ज्यादा हमारे सभी ज्यादा, सभी ज्यादातर स्टूडेंट्स की एकिलीज हील रही है, ज्यादातर लोगों की समस्या रही है, कैसे टैकल करना है इसको भी मैं आपको बताऊंगा। जीएस में आप टारगेट करेंगे 30 मार्क्स का। टोटल जो आपका स्कोर बनता है वो बनता है आपका 165। अगर बच्चा आप ये देखो 165 आप टारगेट करते हो और इनमें से किसी भी ईयर की कट ऑफ की बात करो, 165 is a very good score and is a safe score, ठीक है। और जैसा नॉर्मलाइजेशन हमने पिछले अभी 2020 वाले एग्जाम में देखा, अच्छा खासा ठीक ठीक नॉर्मलाइजेशन हुआ था, तो अगर आप 165 तक मार्क्स स्कोर करते हो तो आपके मार्क्स घटेंगे नहीं, हो सकता है 5-10 नंबर बढ़ जाएं। मेरी आप ईमानदारी से ये बात मान के चलिए कि अगर आप 160 प्लस टारगेट करते हो और 160 प्लस नंबर लाते हो टीयर 1 में, तो आपको बाकी स्टूडेंट से एक अच्छी खासी लीड मिल जाती है, एक अच्छी खासी एज मिल जाती है। और ये एज आपको एक ना कि सिर्फ एक अच्छी पोस्ट लाने में मदद करती है, साथ ही साथ ये मदद करती है आपको एक वैकेंसी की दिलाने में, अगर आपका टीयर 2 में कुछ गड़बड़ भी होता है तो। कोशिश हम 160 प्लस की करेंगे, कितने आएंगे वो भगवान जानेगा, बट हमारी कोशिश ये रहनी चाहिए और कैसे कोशिश करना है इसके बारे में भी हम बात करते हैं। अब करना कैसे हमें, देखिए एक प्लान बनाइए, अगर नहीं बनाया है तो बनाइए दोस्तों, बिना उसके काम चलता नहीं है, ठीक है। क्योंकि देखो यार ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये हमारे कॉलेज एग्जाम्स नहीं है, हमारे बोर्ड एग्जाम्स नहीं है जहां पे हमें सिर्फ मार्क्स लाना है, यहाँ पे कंपीट करना है, बगल वाले से एक नंबर ज्यादा लाना है, उसमें ही आपको सिलेक्शन मिल पाएगा, समझ रहे हैं। 25 लाख बच्चा बैठेगा टीयर 1 में, उसमें से आपको टॉप 2 लैक्स में आना है और उसके बाद आपको टॉप 4000 3000 में आना है अगर आप यूआर कैंडिडेट हैं तो। इसलिए पूरी ईमानदारी से एक प्लान बनाइए, एक राइट स्ट्रेटेजी को फॉलो करिए और कंसिस्टेंट एफर्ट करिए। कंसिस्टेंट का मतलब हो गया कि आप लगातार लगे रहिए। बीच बीच में हमारे सोने की आदत होती है, बीच बीच में हम भूल जाते हैं कि तैयारी कर रहे थे, वो नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत होता है वनडे एग्जाम्स की तैयारी करने वाले बच्चों के साथ कि वो एक दिन में भूल जाते हैं कि अरे अच्छा तैयारी भी कर रहे थे हम तो, क्योंकि एक हफ्ते तक फिर वो ब्रेक ले लेते हैं, घर चले जाते हैं। वो सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, कंसिस्टेंटली आपको तैयारी में लगे रहना है, ठीक है। प्लान कैसे बनाना है इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। देखिए आपका डेली स्केड्यूल किस तरीके का होना चाहिए इसके बारे में हम बात करते हैं कि किस तरीके का आपका प्लान होगा और किस तरीके का आपका डेली रूटीन होगा। देखो बच्चों, दिन की शुरुआत जब आप करेंगे, सबसे पहले आप अपना जब सुबह कर, शुरू उठ, उठेंगे तो सबसे पहले आप अपनी वोकैबुलरी से शुरुआत कीजिए। दिन की शुरुआत वोकैबुलरी से कीजिए। जिस भी किताब, जिस भी नोट से आप वोकैबुलरी याद करते हैं, उस किताब, उस चौपतिया को सर के पास रख के सोइए और जब सुबह उठिए और जब सुबह उठिए तो सबसे पहला काम आप जो है वोकैबुलरी रिवाइज करने का कीजिए। ये बहुत जरूरी काम है और ये लाइफ टाइम के लिए आदत डाल लो, ठीक। सबसे पहला आपने वोकैबुलरी रिवाइज कर लिया, एक घंटे आपने जब वोकैबुलरी रिवाइज कर लिया तो उसके बाद आप जीएस में स्टैटिक पोर्शन को रिवाइज करेंगे। सोर्स क्या होगा उसको मैं बताऊंगा, बट आपका ये स्केड्यूल होना चाहिए। सुबह उठे, वोकैबुलरी रिवाइज किया, उसके बाद हमने जो भी मेरा जीएस का स्टैटिक का सोर्स है, नोट्स है, किताब है, उसको मैंने रिवाइज किया, पूरा अच्छे से उसको हम रिवाइज करेंगे। उसके बाद एक घंटा हम समय देंगे अपने करंट अफेयर्स को भी। करंट अफेयर्स को भी अच्छे से रिवाइज करेंगे, पूरा मन से, पूरी तल्लीनता से रिवाइज करना है, क्योंकि करंट अफेयर्स से ही अच्छे खासे क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं। तो फिर करंट अफेयर्स को हम रिवाइज करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम एमबी पब्लिकेशन की किताब उठाएंगे या फिर कोई और किताब जिससे आप इंग्लिश के प्रीवियस ईयर सेट्स लगाते हैं, उससे आप इंग्लिश के प्रीवियस ईयर पेपर्स को रिवाइज करेंगे, उनको सॉल्व करेंगे। आफ्टर दैट आप क्या करेंगे, आप क्वांट के प्रीवियस ईयर पेपर्स को सॉल्व करेंगे, क्वांट के प्रीवियस ईयर पेपर्स को लगाएंगे। ये आपका स्केड्यूल होना चाहिए। और उसके बाद आप मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर पेपर्स को लगाना है। देखिए मैंने आपको यहाँ पे प्रीवियस ईयर पेपर्स को ज्यादा जोर दिया है क्योंकि सवाल वहीं से आना है और क्वेश्चन वहीं से बनना है, इसलिए ये आपका एक मोटा मोटी मैं आउटलाइनिंग दे रहा हूं, मैं ये नहीं कर रहा हूं एकदम यही स्केड्यूल है, बट आपको एक एक आउटलाइनिंग देने की कोशिश की है कि दिन की शुरुआत वोकैबुलरी से कीजिए, फिर जीएस रिवाइज कीजिए, करंट अफेयर्स रिवाइज कीजिए। ये तीन काम आप सुबह के जो अपना शुरुआती एक दो घंटा है उसमें काम कर डालिए। क्योंकि अगर आपने इतना काम कर डाला ना कि यानी कि सुबह की जो दो तीन घंटे की आपकी जो पढ़ाई हो जाएगी ना, जब तक बाकी घर वाले उठेंगे या जब तक बाकी कोर्स चालू होंगे, काम चालू होंगे, तब तक आप जो है दो तीन घंटे में आप दो सब्जेक्ट्स अपने निपटा चुके होंगे, वोकैबुलरी और जीएस का पार्ट। इतना काम आप अगर सुबह उठ के कर लेंगे तो अब आपको दिन में सिर्फ दो सब्जेक्ट पढ़ने को रह जाएंगे, इंग्लिश और मैथ्स, ठीक है। जिसमें आप इंग्लिश ज्यादा पढ़ते नहीं हो, मैथ्स ही पढ़ोगे। उसके लिए क्या करना है वो अभी हम बताएंगे, बट मैंने आपको जो एक एक गाइड दिया है, कहने का मतलब मेरा ये हुआ, सुबह उठो, वोकैब रिवाइज करो, जीएस रिवाइज करो, बाकी के दिन को दो हिस्से में बांट लो जिसमें आप इंग्लिश पढ़ोगे, मैथ्स पढ़ोगे और एक टाइम पे आप मॉक टेस्ट दोगे। इतना काम आपका होना चाहिए। साथ ही साथ जब आप वापस बेड पे जाओगे तो आप एक बार फिर से वोकैब रिवाइज कर लोगे, सो दैट जो सुबह ही याद किया था वो रात में भी एक बार रिवाइज हो जाएगा तो याद रहेगा। क्योंकि कई सारे बच्चों की कंप्लेंट ये आती है कि वोकैबुलरी भूल जाते हैं, तो भूले नहीं, उसे याद कैसे रखें, उसका तरीका ये है कि सुबह उठिए, वोकैब याद कीजिए और रात में जब सोने जाइए फिर से आप उसे रिवाइज कीजिए और फिर अगले दिन एक बार फिर से उसको देख लीजिए, तो वो आपका एक अच्छा तरीका हो सकता है, ठीक है। जब इस तरीके के आप प्लान्स देखते हैं तो आपको लगता है कि बस आप तो आग लगा देंगे और मैं कर डालूंगा, ये कर लूंगा, वो कर लूंगा, लेकिन ऐसा होना अच्छी बात है, लेकिन उस रूटीन को फॉलो करना बड़ा मुश्किल काम है। इसलिए हमें सिंपल सा बात है, अब आप जैसे एक तार है मान लीजिए ये, इसको हमें इतना कस के नहीं खींचना है कि टूट जाए, इसको थोड़ा सा मुझे ढील दे के रखना है सो that इसको मैं लंबे समय तक यूज कर सकूं। कहने का मतलब ये हुआ कि जब आप इस तरीके का रूटीन बनाइए तो ये मत करिए कि पता लगता है मैं आज पढ़ता था दो घंटा और कल से मैंने जब ये सर का वीडियो देखा और मैं अचानक से बारह घंटे पढ़ने लग रहा हूं। नहीं, ये मत करिएगा। अगर आप तीन घंटे पढ़ते थे तो उसके बाद आप उसको चार घंटा करिए, चार के बाद पांच करिए, छह करिए, आठ करिए, धीरे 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 बढ़ाइए, एक एक स्टेप चलिए। अगर आप एकदम से एक्सट्रीम पे जाएंगे ना तो मनोबल टूट जाएगा और दूसरे दिन से वो रूटीन फॉलो नहीं होगा, क्योंकि वो बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए ये हमें नहीं करना है, ठीक है। इसलिए अपने काम को हमें तब तक करते रहना जब तक हमारे लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है। बात करें हम क्वांट की स्ट्रेटजी की, क्वांट की हमारी स्ट्रेटजी क्या रहेगी, तो क्वांट के लिए देखिए आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स लगाने हैं और 2019 के पेपर से चा, चालू कर दीजिए। देखिए क्यों आपसे मैंने कहा कि दो आप प्रीवियस ईयर पेपर लगाइए। अगर आप किसी भी स्टूडेंट से बात करेंगे जिन्होंने अभी 2020 का मेंस दिया है, वो बताएंगे आपको कि जो 2020 का टीयर टू का पेपर था वो पूरी तरीके से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बेस्ड था, लेकिन बस फर्क इतना था कि क्वेश्चंस बहुत कैलकुलेटिव थे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि आपको कैलकुलेशंस करनी है, आपको कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करनी है, लेकिन साथ ही साथ प्रीवियस ईयर पेपर्स भी लगाने हैं, क्योंकि सब कुछ आप प्रीवियस ईयर से ही रहा है। क्वेश्चंस ऑलमोस्ट वही हैं, बस कैलकुलेशन का लेवल बढ़ गया है। तो आपको अब कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करनी है, कैलकुलेशन को अपने फास्ट करना है, और जब आप कैलकुलेशन को फास्ट कर लेंगे तो उसके बाद आपके वही सवाल आपको बनने लग जाएंगे जो आपसे नहीं बन रहे थे, ठीक है। इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को जरूर से लगाना है हमें क्वांट के लिए, और इसके लिए आपकी किरण से लगा सकते हैं, आरवाईपी लगा सकते हैं, राकेश यादव पब्लिकेशन की किताब आती है, या फिर कोई अन्य किताब जो आप फॉलो करते हैं जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दिए हैं, आप वहां से भी इसे कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। 2020 का लगाइए सबसे पहले, 2020 के बाद 2019 लगाइए, 2019 के बाद 18 लगाइए, 18 के बाद 17 लगाइए, पीछे से चलेंगे क्योंकि जिससे कि जो रिसेंट में हुआ है उसको हम जल्दी से कर पाएं, ठीक है। एक ही साल में करीब बहुत सारे पेपर्स कंडक्ट होते हैं, तो एक एक करके करिए। 2020 का आप, आप पहले उठाइए, CGL का करिए, 2020 CGL हो जाता है तो CHSL का करिए, CHSL हो जाता है तो MTS का करिए, उसके बाद 2019 पे जाइए, फिर उसी तरीके से CGL, CHSL, MTS, CPO सारे एग्जाम्स के कीजिए। ये मत कीजिएगा कि छुआछूत वाला मतलब मत फैलाइएगा कि CGL मेरा हम कर रहे हैं तो CGL का करेंगे, CHSL नहीं करेंगे। नहीं भैया, सब करो, क्योंकि पेपर वो ऑलमोस्ट सारे के सारे TCS ही बना रहा है, तो पैटर्न वही रहने वाला है सारे एग्जाम्स में, ठीक है। तो उसके अलावा आपको क्वांट के लिए मॉक टेस्ट देना है। मॉक टेस्ट जितना आप देंगे उतना ज़्यादा आपको पता चलेगा कि आपको दिक्कत कहाँ पे आ रही है, आपको कौन से चैप्टर में काम करना है, क्या समस्या है, कहाँ समस्या है, वो सारी चीज़ें आपको क्वांट से ही समझ में आएंगी। तो क्वांट को कीजिए। उसके बाद उन सवालों को पहचानिए, उन चैप्टर्स को पहचानिए जिनमें समस्या हो रही है और उन पर काम कीजिए। देखिए जो दिक्कत है उसे हमें दूर करना होगा, जितना जल्दी आप उस दिक्कत को दूर कर लोगे उतना जल्दी आप आगे बढ़ पाओगे। साथ ही साथ क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए, उन चैप्टर्स को और, और उनके कंसेप्ट को क्लियर कीजिए।
ठीक है। और जो भी आप किताब लगा रहे हैं उसमें जो भी आपने पहली बार सवाल लगाए तो आप उसको सर्कल करते जाएं जो आपको डिफिकल्ट लग रहा है, so that when you do that next time आपको पता हो कि किस सवाल को आपको पहले करना है, ठीक है। बात करें अंग्रेजी की स्ट्रेटजी की, तो अंग्रेजी की स्ट्रेटजी को हम तीन भागों में बांट लेते हैं। पहला है हमारा वोकैबुलरी, दूसरा है ग्रामर और तीसरा है वर्बल एबिलिटी। वोकैबुलरी के लिए मैंने आपको बताया कि आपको क्या करना है, सुबह उठ के रिवीजन करना है। आपको पेपर में आपके इडियम फ्रेजेस आता है, एंटोनिम सिनोनिम दो आते हैं, एंटोनिम सिनोनिम दो दो आते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन दो आते हैं। इनके लिए आपको देखिए क्या करना है, आप मेरे यूट्यूब पे वीडियोस देख सकते हैं, साथ ही साथ मेरे जिन लोगों ने मुझसे पढ़ा हुआ है वो मेरे नोट्स फॉलो कर सकते हैं। अगर वो नहीं है तो आप word power made easy series मैंने यूट्यूब पे कंप्लीट की हुई है, आप उसे फॉलो कर सकते हैं। उसकी पीडीएफ भी अवेलेबल है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से पढ़ सकते हैं। इसके अलावा एसपी बख्शी किताब से आप वोकैबुलरी याद कर सकते हैं, नीतू सिंह किताब से वोकैबुलरी याद कर सकते हैं, एमबी पब्लिकेशन से याद कर सकते हैं। तीनों में से तीनों ही किताब से याद कर लो या तीनों में से किसी भी एक से याद कर लोगे, इनफ है। बहुत ज़्यादा किताबों के चक्कर में नहीं पढ़ना है, कोई मतलब नहीं है दुनिया भर की मोटी मोटी किताबों को रटने का जिसमें दुनिया भर की वोकैबुलरी दी गई है और जिसका आपके लिए कोई यूज़ नहीं है। करना हमें वो है जो हमारे एग्जाम के लिए फायदेमंद है। स्मार्ट वर्क करो, गधा वर्क मत करो, क्योंकि गधा भी बहुत सारा सामान ढो लेता है, लेकिन हमें स्मार्ट वर्क करना है, कम में ज्यादा आउटपुट लेना है, ठीक है। साथ ही साथ डेली रिवीजन कीजिए, रिवाइज डेली कीजिए अपनी वोकैबुलरी को, क्योंकि जितना रिवीजन करोगे उतना रिटेन कर पाओगे, वरना भूलते चले जाओगे। ग्रामर में error detection, sentence improvement, active passive, narration, ये चैप्टर्स आपके आते हैं। ग्रामर के लिए क्या करना है, आप मेरे क्लासेस से पढ़ सकते हो और बहुत ही जल्द मैं अपनी क्लासेस को यूट्यूब पे भी आपको डालने वाला हूँ, तो यूट्यूब पे भी आप मेरे से ग्रामर पढ़ सकेंगे। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर पेपर्स आप लगा सकते हैं एमबी पब्लिकेशन से और उसको डेली रिवाइज कर सकते हैं। इसके अलावा वर्बल एबिलिटी की बात करें तो वर्बल एबिलिटी में पैराजम्बल्स और क्लोज टेस्ट आते हैं। इसके लिए आप मेरे यूट्यूब पे वीडियोस देख सकते हैं, मैंने यूट्यूब पे वीडियो बना रखे हैं कि किस तरीके से आप पैराजम्बल्स को जल्दी से सॉल्व कर सकते हैं और उन्हें किस तरीके से स्मार्टली सॉल्व किया जा सकता है। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर पेपर्स लगाइए एमबी पब्लिकेशन से और डेली रिवाइज कीजिए। रीजनिंग का तरीका भी यही है कि आप मॉक टेस्ट दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट दीजिए। चैप्टर वाइज रीजनिंग करने का मतलब नहीं है, आप मॉक टेस्ट दीजिए। जितना मॉक टेस्ट देंगे आपको पता लगेगा कि इस चैप्टर में दिक्कत है। जिस भी चैप्टर में दिक्कत है उसके कुछ सवाल आप लगा लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए, आपको आइडिया लग जाएगा कि कहाँ पे दिक्कत आ रही है और आप ज़्यादा से ज़्यादा उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। जो भी आपकी समस्या वाले चैप्टर हैं उनको आइडेंटिफाई करो, उनको एक जगह पर नोट करो कि एनालॉजी में दिक्कत आ रही है, नंबर सीरीज में दिक्कत आ रही है, मिसिंग नंबर में दिक्कत आ रही है, जिन भी चैप्टर्स में दिक्कत आ रही है उसके लिए आप किरण या फिर जो भी आपके पास किताब है उस किताब से उस चैप्टर को सॉल्व कर लीजिए, सो that आपको पता चल जाएगा कि इसको हमें कैसे करना है, ठीक है, और उन पर काम करिए, ठीक है। बात करते हैं जीएस की, तो जीएस सबसे ज्यादा समस्या देती है, उसके लिए हम बात करते हैं। तो जीएस के लिए आपको देखिए क्या करना है, करंट अफेयर्स को एक हिस्सा में बांट लेना है, स्टैटिक जीके को अलग हिस्से में बांट लेना है। करंट अफेयर्स के लिए आप लास्ट सिक्स मंथ्स की करंट अफेयर्स तैयार कीजिए। जैसे अप्रैल में पेपर है तो आप ये मान के चलिए कि अक्टूबर या सितंबर से आप करंट अफेयर्स तैयार कर लीजिए।
उसके अलावा एक साल के जितने भी मेजर इवेंट्स होते हैं उनको भी ध्यान रखिए। मेजर इवेंट्स का मतलब जो बहुत बड़े बड़ी घटनाएं होती है, जैसे कि मान लीजिए लास्ट ईयर ओलंपिक्स हुआ था, तो ओलंपिक्स लास्ट सिक्स मंथ्स में नहीं आ रहा है, बट हमें एक साल तक का कर लेना है उस समय, क्योंकि ओलंपिक्स में जितने भी इवेंट्स हुए थे वो सारे इंपॉर्टेंट्स हैं, या फिर पैरा ओलंपिक्स में जितने भी इवेंट्स हुए थे वो सारे के सारे ही इंपॉर्टेंट्स हैं। पूरे लास्ट वन ईयर में कितने भी टेनिस के ओपन्स हुए हैं, ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ है आपका, यूएस ओपन हुआ है, विम्बलडन हुआ है, फ्रेंच ओपन हुआ है, कौन विनर है, क्या हुआ, वो सारी चीज़ें याद रखनी है। पूरे एक साल में आईपीएल का कोई सीजन हुआ है वो याद रखना है, प्रो कबड्डी लीग वो भी याद रखना है, फुटबॉल का सीजन हुआ वो भी याद रखना है, सारी चीजें याद रखना है। और क्रिकेट के जो भी मेजर इवेंट्स हैं वो भी याद रखना है, क्योंकि सवाल बहुत डीप तरीके से आ रहा है। जैसे पिछले साल आपके CGL में, CGL या फिर एमटीएस में पूछा गया था कि जो गाबा में हमने टेस्ट मैच जीता था उसका विनिंग शॉट किसने मारा था। तो इस तरीके के सवाल आ रहे हैं, इसलिए मैंने कहा कि एक साल में जो भी मेजर इवेंट्स हैं उसकी पूरी डिटेल याद रखनी है। और अगर क्रिकेट है तो क्रिकेट का बहुत डिटेल में याद रखना है, क्योंकि वो जानते हैं क्रिकेट आप देखते हो, तो क्रिकेट में आपसे वो ये नहीं पूछेंगे कि वर्ल्ड कप कौन जीता, वो ये पूछ सकते हैं कि वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा विकेट किसने लिए। इसलिए इस तरीके के सवालों को तैयार कीजिए, ठीक है। सोर्सेज के लिए आप यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल्स अवेलेबल हैं, आप कहीं से भी फॉलो कर सकते हैं। मंथली कंपाइलेशन वीडियोज डाउनलोड करके आप उन्हें देख सकते हैं। बात करें स्टैटिक जीके की, तो स्टैटिक जीके के लिए आप लूसेंट यूज कर सकते हैं। लूसेंट के साथ साथ कोई भी एक प्रीवियस ईयर किताब उठाइए, चाहे वो किरण की हो, आरवाईपी की हो या फिर घटना चक्र की हो, इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो एक जीएस का ऐसा तोड़ बनता है जो कि कोई टीचर आपको नहीं समझा सकता। मैं बहुत कह कह के थक चुका हूं, आप लोग मानोगे नहीं, इसलिए मैं उसमें ज्यादा समय व्यस्त व्यर्थ नहीं करूंगा। मेरा यही सजेशन होगा कि आप लूसेंट प्लस आरवाईपी या फिर कोई भी प्रीवियस ईयर किताब कीजिए, इतना इनफ है। बाकी दुनिया भर के वीडियोस देखने का कोई मतलब नहीं है। दो दो घंटे, छह छह घंटे, आप पचास पचास सौ सौ घंटे जीएस पढ़ रहे हो, उसका कोई मतलब नहीं है बच्चा, क्योंकि पचास नंबर का जीएस आता है। इतिहास उठा के देख लो, किसी भी बच्चे के तीस पैंतीस नंबर से ज़्यादा आते नहीं है जो सिलेक्शन लेते हैं। एक दो के आ जाते हैं, उनकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं यूपीएससी वालों की, बट ज़्यादातर तीस पैंतीस आते हैं या बीस पच्चीस नंबर आते हैं। सिलेक्शन आपको मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग दिलाएंगे, इसलिए उन पे ज़्यादा फोकस कीजिए, वहां से सिलेक्शन होगा, ये आपको एज दिलाएगा, ठीक है। तो उन तीन को अच्छा कीजिए और इसमें आप तीस पैंतीस की तैयारी कीजिए, बाकी आपकी मर्जी, आप लोग देखेंगे वीडियोस, मैं उससे ज़्यादा कुछ कर नहीं सकता, इसलिए मैं उसमें ज़्यादा एडवाइस दूंगा भी नहीं, बहुत बार मैं कह चुका हूँ। मॉक टेस्ट की बात करें तो मॉक्स करना है और उसके बाद उन्हें एनालाइज करना है। एनालिसिस पे टाइम जरूर दीजिए, क्योंकि अगर एनालिसिस नहीं करेंगे तो आपको ज़्यादा मॉक का कोई फायदा नहीं होगा। इसलिए पहले मॉक्स दीजिए, मॉक्स के बाद एक टेबल बनाइए जिसमें आप अपना देखिए कि पिछले मॉक्स में कितना आया था, उसको ग्राफ की तरीके से एक्सेल शीट पे बना के ग्राफ देख लो, सो दैट आप you can keep the track of your score that how how you are doing in the mocks, ठीक है। जिस तरीके से आप मॉक्स में करोगे उसी तरीके से आप एक्चुअल एग्जाम में भी कर सकते हो, इसलिए मॉक टेस्ट बहुत जरूरी है। उसमें एक अच्छा स्कोर करने की कोशिश करो। मेरी सलाह यही होती है कि हमेशा टॉप 2000 में आने की एटलीस्ट कोशिश करिए। जब टॉप 2000 में आ जाए तो अपने लक्ष्य को और बड़ा बनाइए, क्योंकि मॉक टेस्ट आपको सिलेक्शन दिलाते हैं। मॉक टेस्ट बहुत जरूरी है एसएससी जैसे एग्जाम के लिए, जहां पे स्पीड का खेल है, क्योंकि जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे तभी आप वो स्पीड पे पहुंच पाओगे, अदरवाइज हमारी आदत नहीं होती है इतनी जल्दी क्वेश्चंस को सॉल्व करने की, इसलिए मॉक टेस्ट जरूर दीजिए, ठीक है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, अगर आपको इसमें कोई भी सजेशन चाहिए, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी बात को दर्ज करा सकते हैं। मैं एक एक कमेंट पढ़ता हूं तो मैं आपकी सारी बातों को सुनूंगा और जल्द ही अगले वीडियो पे से आने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो को पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, सो that बाकी लोगों तक भी ये बात थोड़ी सी पहुंच सके। और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। टेलीग्राम लिंक, टेलीग्राम चैनल का लिंक कमेंट सेक्शन में भी दिया है और साथ साथ डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसे जरूर ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि वहां पे आपको बाकी डिटेल्स भी मिलती रहती हैं। So thank you so much for watching this video. Have a very good day है, take care, bye bye, thank you so much.